प्रिये बच्चों, आज हम लोग इस वीडियो में बासा, भूली और लीपी के बारे में जाने हैं, ठीक है, आगे वड़े हैं, कल भूली बासा के परिवासा और बासा के बारे में पड़ा अज़ा याँ सुरवात करें, बासा के दो रूप उते हैं, बासा के दो रूप उते हैं, एक माँखिक बासा और लेकिक बासा माँखिक कहने का मतलब जहां पर लेकिने करते काम ना होता हो, अस्थाई उसे कोई काम ना हो, जैसे हम अपने मित्रों के साथ से वार्टालाफ कर दिए बातशीत करते हैं, वह भी मौफिक वासा काम दारना है, फिर हम तहीं पर भासन सुनते हैं, मौफिक वासा काम दारना है, फिर हमारे प्राजारी मोद हमें आखें, समयाति हैं, मौफिक वासा काम दारना है, ठी कहना, तो माँ की बाजा की पनी बाजा इस प्रकारी दे सकती हैं जब हम अपने मन के महाओं तथा विचारों को दूसरे के सम्मक्ष बोल कर परकट करते हैं तब हम उसे माँखे की बाजा क्याते हैं बाजा की जो परिवासा थी उसमें से सिर्फ हम एक शब्द को अलब करेंगे और उसे से हमारी परिवासा बन जाएगी माँखे की बाजा की बाजा क्या थी बाजा के माँखें से हम अपने मन के भावत था विचारों को दूसरे की सम्मक्ष बोल कर या लिख कर प्रकट करते हैं तो यहां लिखना उनक्षोर देंगे फिर बोलना बोलेंगे मतलब फिर से माँखिक बाजा की परिवासा जब हम अपने मन की बातों को दूसरे के सम्मक्ष बोल कर प्रकट करते हैं तो उसे माँखिक बाजा कहा जाना है जैसे वर्तालाब करना बासर जुनना इत्यादे लिखिक बासा बच्चों मौकिक बासा की परिवासा थी उसी में आँ उसी से परिवासा मनाएंगे मौकिक बासा की परिवासा थी जब हम अपने मन के बहुत अथा विचारों को एक दूसरे की सम्मक्ष बोल कर प्रकट करते हैं तो उसे मौकिक बासा कहते हैं जहां के लिखिक बासा में जब हम अपने मन के बहुत अथा विचारों को एक दूसरे के समख्ष लिग कर प्रकट करते हैं तब से हम लिखित पासा करते हैं जैसे हम अपने मन की बात की किस तरह से रखते हैं पत्र के माधियम से रखते हैं निवन्द के माधियम से रखते हैं कहानी के माधियम से रखते हैं तो पत्र, समचार पत्र, कहानी, कवेता, यह सब लिखित भासा को दानन हो जाएगा और लिखित भासा को अस्थाई किसा भी कहाया था क्योंकि जब हम एक वहार किसी बात को लिख कर रखते हैं उसे वरसों तक हम पढ़ते हैं इस वैसे विखित भासा को भासा का अस्थाई रूप कहाया है और मौकित भासा को भासा का प्राशीर रूप कहाया है प्रियवच्चो इस वीडियो में बस इतना ही धनिवार प्रियो झाल यज चाल झाल